लोगों के लिए आत्मा पवित्र है, लेकिन शरीर उन्हें अपवित्र लगता है, ये कैसे संभव है? हम यही तो करते रहे हैं, है ना? ये कहना कि ईश्वर तो पवित्र है, लेकिन स्रिष्टी अपवित्र है, ये कैसे संभव है? इश्वर का विचार ही आपके मन में इसलिए आया क्योंकि आपने स्रिष्टी को देखा, है न? जब आपका जन्म हुआ और आपने आखें खोली आपने अपने आसपास देखा, वहां इतनी विशाल स्रिष्टी थी आपके यहां आने से पहले कितना कुछ हो चुका था? बेशक, आपने तो ये सब नहीं रचा इसलिए आपने सोचा कि इसका कोई ना कोई रचाईता होगा इसी तरह आप स्रिष्टा तक पहुँचे, है न? जिस पल आपने सोचा कि इसका कोई स्रिष्टा होगा चूंकि आप एक इंसान है इसलिए आपने सोचा कि वो एक बहुत बड़ा इंसान होगा मेरे जैसा छुटा आदमी तो ये सब नहीं कर सकता निश्शित रूप से वो एक बहुत बड़ा इंसान होगा सिर्फ दो हातों से वो एतनी रचना कैसे कर सकता है निश्शित रूप से उसके आठ हाथ होंगे अगर आप एक भैसा होते तो आप सच में ये सोचते कि भगवान एक बहुत बड़ा भैसा होगा आप जाकर किसी भैसे से पूछ कर देखिए वो आप से यही कहेगा कि भगवान एक बहुत बड़ा भैसा है शायद चार सिंग वाला आपने इदी अमीन के बारे में सुना है युगांडा वाला इदी अमीन ने एलान किया कि भगवान काले है मैं उससे सहमत हूँ अगर गोरों के भगवान गोरे हो सकते हैं तो कालों के भगवान काले क्यों नहीं हो सकते पर वे दोनों ही भ्रह्म में हैं हम जानते हैं कि भगवान सामले है क्योंकि वे खुद हमारे पास आये थे कुछ समय पहले मैं अमेरिका के नैश्विल शहर में लोगों के एक समूह से बात कर रहा था और मैं उन्हें एक चुटकुला सुना रहा था उस चुटकुले में मैंने भगवान को एक पूरुष की तरह संबोधित किया तुरंद ही कुछ महिलाएं खड़ी हो गई क्या भगवान को पूरुष मानते हैं मैं समझ गया कि बात कहा जा रही है मैंने कहा मैं केवल आपको एक चुटकुला सुना रहा हूँ नहीं आपने पूरुष का संबोधन किया क्या भगवान को पूरुष मानते हैं वे चुटकुलों को बहुत गंभीरता से लेते हैं अब औरते बहस कर रही हैं कि भगवान एक औरत भी हो सकते हैं ऐसी समस्याएं केवल उन संस्कृतियों में ही है भारत में हमारे पास पूरुष भगवान, स्त्री भगवान, गाय भगवान, बंदर भगवान और हर आकार वप्रकार के भगवान पाए जाते हैं रेंगने वाले, चलने वाले, उडने वाले क्योंकि हमें भविष्य में आने वाली सभी समस्याओं का अंदाजा था देखिए इस ग्रह पर जब पुरुष सबसे शक्तिशाली बल था तो स्वभाविक रूप से पुरुष ही भगवान था अब महिलाएं भी ताकतवर होने लगी हैं तो वे भी सवाल करने लगी हैं कि भगवान एक औरत क्यों नहीं हो सकते मान लें कल अगर कुत्तों को बहुत सारी ताकत मिल जाए जो उन्हें मिल ही रही है तो कुत्ते भी पूछेंगे कि भगवान एक कुत्ता क्यों नहीं हो सकता डॉग और गॉड की स्पेलिंग भी एक सी ही है आपकी तुलना में वो ज्यादा करीब लगते हैं है ना भगवान के बारे में जो आपका विचार है वो केवल खुद का ही एक बढ़ा चढ़ा कर बनाया गया संसकरण है है ना भगवान के बारे में आपकी सोच केवल खुद को बढ़ा चढ़ा कर बनाया गई है देखिए अभी तक आप अपने आपको ही परिभाशित नहीं कर सके हैं है ना आप अपनी जो भी परिभाशा देंगे वो सही नहीं होगी किसी भी प्रकार की परिभाशा काफी नहीं है पूरी तरह से इस जीव कवर्णन करने के लिए जब स्रिष्ठी का ये छोटा सा तुकड़ा ऐसा है तो स्रिष्ठी के स्रोत को आप कैसे परिभाशित कर सकते हैं आप इसे न तो परिभाशित कर सकते हैं ना ही इसे समझ सकते हैं आप केवल इसमें विलीन हो सकते हैं आप इसका अनुभाव कर सकते हैं आप इसे कभी जान नहीं सकते आप इसे ग्यान नहीं बना सकते आपको ईश्वर के बारे में जो भी ग्यान है वो पूरी तरह बक्वास है, सांस्कृतिक बक्वास जिस भी तरह की संस्कृति में आप हैं आपका ईश्वर भी उसी तरह का होता है, है न? इसका केवल अनुभव किया जा सकता है अनुभव का अर्थ ये नहीं है कि आप इसे खा सकते हैं या आप इसे समद सकते हैं? नहीं! आप बस इसमें विलीन होकर ही इसे अनुभव कर सकते हैं और कोई तरीका नहीं है. इसलिए हम केवल विलीन होने के उपाय तलाश रहे हैं, ताकि हम उसे अनुभव कर सकें, जो हमसे कहीं ज्यादा विशाल है.